मेगलवा में नीसुल साइकल पाकर खिले बालिकाओं के चेहरे सायला उपखन छत्र के मेगलवा कस्बे के राज की उच मादेमिक विद्याले में मंगलवार को साइकल वित्रन कारेकरम का आयोजन जीला परिसे सदे से रामाराम चौधरी के मुख्य अतिती तता उप तैसिलदार चमनलाल की अध्यक्षता में हुआ विशे से अतिती के रूप में सरपंच केराराम राणा लासी चौधरी पीओ अर्विन बाजक उपस्तित रहे कारेकरम को संबदित करते हुए रामाराम चौधरी ने कहा कि राज्य सरकार वर शिक्षा विबाक की और से शिक्षा के प्रती बालिकों को प्रोचाना देने के उदेशे से कक्षा नौवी की छात्राओं को साइकल वित्रन की प्रदेश सरकार बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए पूरी तरह से कटिबद रहेगी वयुक तैसिलदार चमनलाल ने कहा कि राज्य सरकार दोरा सरकारी विद्याले में दूर दरा से आने वाली बालिकाओं के आवागमन के लिए निसुल साइकल की योजना वाकई सरानी है इससे कई बालिकाओं घर से विद्याले की लंबी दूर इताय करके अपने आगी की बड़ाई जारी रख सकती है वही लासी चोद्री ने कहा कि भारत में बालिकाओं शिक्षा काफी हद तक रास्ट विकास के लिए आविशक है क्योंकि बालिकाओं बालकों की तुलना में बहतर काम कर सकती है आज कर बाली का शिक्षा अविशक वनिवारी भी है क्योंकि बाली का ये देश का भविश्य है और भारत में सामाजी कारतिक रूप से विकास के लिए बाली का शिक्षा की अहम भूमिका रही है वहीं P.E.O. अर्विन बाजक ने बताया कि नौवी कक्षा में पढ़ने वाली 37 बालिकों को राज्य सरकार की ओर से साइकल वित्रन की गई साथ ही उन्होंने अतितियों का अबार व्यक्त किया विद्याले से इस तनानांत्रन हुए तीन शिक्षकों को विदाई दी गए एस मौके पर राजकुमार, पंकच खत्री, नरेंद्र डाबी, पूरा राम डांगी, प्रकास देवासी, मनुलाल, रवी देवासी, लुकाराम, मनोज, जैप्रकास स्वामी समेत कई लोग इस तो वह उनकी जीमेवारी अपने पर सौफ देंगे कि वह क्या चाते, नहीं तो अपन बता देंगे उनको, तो वो कहेंगे कि जो बच्छा चाता है, उसके पीछे मामी पापा अपने पूरा सपोर्ट करते है, अपने गुरूजन भी अपने पीछे पूरी जीजान से आप, क्योंगि याप पे मेंगलों में साइंस थी नहीं उस टाइम अपने आप,